नेमानी कई सालों से एक मूंगफली बेचने वाले की तलाश कर रहे थे, लेकिन गंजाला सतिया नाम के उस व्यक्ति से जुड़ी जानकारी जब तक वो जुटा पाते, उनकी मौत हो चुकी थी। नेमानी, जो अपने परिवार सहित देश के बाहर बस चुके हैं, वो भारत में एक मूंगफली वाले को क्यों खोज रहे थे? कहानी करीब चौदह साल पुरानी है 2008 के पहले की। तब नेमानी का परिवार आंध्र प्रदेश के ईस्ट गोदावरी ज़िले में रहता था। काकीनाडा बीच पर नेमानी ने अपने बच्चों के साथ दस रुपए की मूंगफली खाई, लेकिन खाने के बाद उन्हें एहसास हुआ कि वो अपना बटुआ घर पर भूल आए हैं। मूंगफली बेचने वाले सत्या ने हालात को समझते हुए उनसे उस वक्त पैसे नहीं लिए। हालाँकि नेमानी के बच्चों ने उस मूंगफली वाले की एक तस्वीर ले ली। बाद में वो जब भी भारत आए, उन्होंने सत्या को खोजना चाहा। नेमानी के मुताबिक स्थानीय विधायक चंद्रशेखर रेड्डी की मदद से उन्हें उसके बारे में जानकारी मिली।
जब मैं भारत आया तो मैंने विधायक चंद्रशेखर रेड्डी से आग्रह किया कि मुझे मूंगफली वाले को हर हाल में पैसे वापस करने हैं। उन्होंने मुझे यहाँ तक पहुँचने में काफ़ी मदद की। ये सब मेरे बच्चों के कारण हो पाया है, वरना कभी मुमकिन ना हो पाता।
फ़िलहाल सत्या का परिवार ईस्ट गोदावरी ज़िले के मोलापेट्टा में रहता है। उन्होंने बीबीसी को बताया कि तीन साल पहले सत्या ने आत्महत्या कर ली थी। अब नेमानी के परिवार ने उन्हें पच्चीस हज़ार रुपए दिए हैं।
ఇద్దరు పిల్లలంటండి తల్లి ముగ్గురికి కాయలు ఇచ్చారంటండి ఇతను.
मेरे पति कहते थे कि सभी बच्चे एक जैसे होते हैं, वो अपने हो या दूसरों के। मेरे पति मूंगफली बेचकर घर चलाते थे। उनकी आत्महत्या के बाद हम कर्ज में डूब गए। किसी दिन हम काम नहीं करते तो खाना मुश्किल हो जाता है। ये हमारी हालत है।
ఉంటున్నానండి.
नेमानी के परिवार के अमेरिका से आकर दस रुपए के बदले पच्चीस हज़ार रुपए देने से ये परिवार भी हैरान है।